दशहरा पर्व तो अब संपन्न हो गया, बस दिवाली आने में कुछ ही दिन शेष बचे हैं। सभी ने लगभग दिवाली की सारी तैयारियाँ पूरी कर ली होंगी, मैंने भी बहुत कुछ बना लिया है। जैसे मेन डोर के लिए तोरण, बहुत सारे कैंडल होल्डर, बस मेरे मंदिर के लिए ही एक झालर बाकी था जिसे मैंने आज कंप्लीट कर लिया और साथ में मैंने एक बिल्कुल अलग तरह से एक tea light candle holder बनाया है जो शायद आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए तोरण बनाने के लिए सबसे पहले तो मैंने एक इस तरह से अपने मंदिर की डोर की लंबाई के नाप का एक लेस ले लिया और उसके पीछे में बुकरम को इस तरह से मैंने चिपका दिया है और इसमें बराबर बराबर दूरी पर मैंने निशान लगा लिया जिसमें कि मोती और ये ओम मैं लटकाऊंगी। इस तरह से वो मैं ओम का एक पीस लेके इसमें कुछ मोती पिरो करके इसमें समान दूरी पर मैं इसे अटैच कर दूंगी इस तरह से। अब इस तरह से मोती मैंने बड़े साइज की मोती को लिया है, रेड और ग्रीन कलर, बीच में गोल्डन एक छोटा छोटा सा बीड्स लगा करके इस तरह से मैंने झालर इसके ऊपर में अटैच कर लिया। मेरे मंदिर का साइज बहुत ही छोटा है, इसी के लिए मुझे बहुत छोटे से झालर को बनाना था, इसलिए छोटे साइज होने के कारण ये बहुत जल्दी बन गया। इसी तरह से आप बराबर से गिन के मोती आप पिरोइए और इस तरह से बराबर बराबर दूरी पर जो पहले मैंने निशान लगा लिया था उसी निशान पर मैं इस तरह से टाकते जा रही हूँ, जिससे समान दूरी पर बराबर सा ये तोरण बनके तैयार होगा। पहले रेड, फिर ग्रीन, फिर रेड, फिर ग्रीन, इस तरह से मोती का झालर हम लोग लगाते जाएंगे। ये जो ओम है वो बीच सेंटर में रहेगा। इस तरह से हम सब मोती को पिरो के टाक लेंगे। अब नीचे में जो वो सभी झालर के बीच में हम इस तरह से थोड़ी सी मोती की लगा करके इस तरह से छोटी-छोटी घंटी को लटका देंगे, जिससे इसकी खूबसूरती और बढ़ जाएगी।
इस तरह से दो मोती लगा के सेंटर में हम इस तरह से सभी के सेंटर में हम इस तरह लटका देंगे। देखिए, बहुत जल्दी बन गया और कितना सुंदर लग रहा है। दूसरा tea light candle होल्डर बनाने के लिए इस तरह से मैंने सर्जिकल gloves लिया है। ये पैकेट में मार्केट में मिल जाता है, आपको मेडिकल शॉप में मिल जाएगा और इसमें दो पीस होता है, तो मैंने एक पीस का ही बनाया है। आपके पास अगर कोई और gloves हो तो आप उसमें भी बना सकती हैं। इसके लिए मैंने एक बोल में white cement लिया और थोड़े से पानी डाल के इसका थिक पेस्ट तैयार कर लिया। इसे खूब अच्छे से हम मिक्स करेंगे, कहीं पर में भी लम्प्स ना हो। पेस्ट बनाने के बाद फटाफट इसमें हम भर लेंगे, क्योंकि सीमेंट बहुत जल्दी जमने लगता है। इस तरह से चम्मच की हेल्प से gloves में डालते जाएंगे और जब ये थो, थोड़ा सा भर जाए तब नीचे में थोड़ा सा उसको फैलाते जाएंगे। इस तरह से फील करके हाथ से इसके नीचे में सरकाते जाएंगे, जिससे इसके सभी फिंगर में वो सीमेंट भर जाए। जब ये gloves पूरी तरह सीमेंट से भर जाएगा तब इसे थोड़ा सा हथेली का शेप देते हुए, गहराई देते हुए इस तरह से हम करके किसी भी सहारे से इसे हम इस तरह सेट होने छोड़ देंगे। और हथेली में थोड़ा सा गहराई के लिए जिसमें टी लाइट रखेंगे, इसलिए मैंने एक भारी सा इसमें एक बॉटल इस तरह रख दिया था। अब ये तीन चार दिन के लिए मैंने इसे सूखने के लिए छोड़ दिया और बहुत ही आहिस्ते से इसे निकाल लेंगे। देखिए अंदर में ये गहरा सा एक टी लाइट रखने के लिए स्पेस बन गया। अब हम gloves को कट करके निकाल देंगे। बहुत सावधानी से कट करना होगा। इस तरह नाइफ से थोड़ा कट कर देंगे, फिर कैंची, छोटी वाली कैंची की हेल्प से हम इस तरह से gloves कट करके हटा लेंगे।
एयर आ जाने से कहीं कहीं गड्ढा रह गया तो उसे white cement फिर से घोल के थोड़ा वहाँ पैक कर देंगे। मैंने इसके ऊपर एक वाइट एक्रेलिक कलर का एक कोट लगा दिया। वैसे तो ये वाइट कलर में भी बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, लेकिन मैंने इसमें फिर बाद में ब्लैक कलर से इसे कलर कर दिया है। आप अपने पसंद के रंग से बना सकती हैं। इस तरह ब्लैक कलर करके इसे सूखने के लिए हम छोड़ देंगे। ये अच्छे से सूख गया। अब इसे, इसके हाथ में थोड़ा बैंगल का लुक देने के लिए मैंने इस तरह से गोल्डन लेस को इस तरह से ग्लू गन की हेल्प से चिपका दिया और इसके एक फिंगर में मैंने एक गोल्डन मोती से एक रिंग भी बना करके पहना दिया है। अब टी लाइट को हम इस तरह से भी लेस से इस तरह से ग्लूगन की हेल्प से चिपका लेंगे। देखिए बन गया और अब ये हमारा कंप्लीट हो गया। कितना खूबसूरत लग रहा है, साथ में ये अंगूठी भी इसकी ब्यूटी को बढ़ा रहा है। अब हम इसमें एक कैंडल रख के जला के भी देख लेते हैं। आप इस दिवाली में ज़रूर इसे बनाइए और अपने घर को भी सजाइए। इस तरह से आज ये दो डिज़ाइन मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ। ये झालर भी बहुत खूबसूरत लग रहा है, इसे भी ज़रूर बनाइए।